तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPTET varg 3 patrata Pariksha 2024 महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो सीरीज हम लेकर के चल रहे हैं उसका प्रैक्टिस सेट नंबर 24। और आज के इस प्रैक्टिस सेट में हम कवर करने वाले हैं मैथ पेडागॉजी यानी गणित पेडागॉजी के महत्वपूर्ण टॉप 50 प्रश्न। ये वो प्रश्न हैं जो आपके प्रीवियस एग्जाम में आए हैं। जैसा कि आपको पता है अभी कोई नई एजेंसी क्वेश्चन बैंक के लिए तय नहीं की गई है, तो पुराने वाली क्वेश्चन बैंक से ही आपके प्रश्न आने वाले हैं। यानी कि लगभग 70% जो आपका भाग है वो आपका प्रीवियस ईयर के प्रश्नों के द्वारा ही कवर किया जाएगा। तो mptet varg 1, वर्ग 2 और वर्ग 3 में जो भी प्रश्न आपके पूछे गए हैं गणित पेडागॉजी के, वो सारे प्रश्न हम कोशिश कर रहे हैं कि एक बार आपकी आंखों के सामने से निकल जाएं, जिससे कि आपको अगर एग्जाम में देखने को मिले तो आप उनसे फैमिलियर हो जाएं और आसानी के साथ में उन प्रश्नों को टिक करके आ सकें। तो यही हमारा प्रयास है और ऐसा ही हम हर सब्जेक्ट के साथ में कर रहे हैं। हर सब्जेक्ट के टॉप 200 प्रश्न, टॉप 300 प्रश्न लेकर के आ रहे हैं। अभी कल हमने सीडीपी के टॉप 200 प्रश्न अपलोड किए हैं, वो भी आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बस इतना ही कर लो, आप आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे। 90 प्लस नंबर आपके आसानी के साथ में आ जाएंगे अगर आप हमारी इसी सीरीज को फॉलो कर लेते हैं जो हम लगभग 24-25 वीडियो अपलोड कर चुके हैं। और ये आपके एग्जाम तक इसी तरह से यह सीरीज चलती रहेगी। उसके बाद में जब हम एग्जाम एनालिसिस कराएंगे डेली का, तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा कि जिन लोगों ने हमको शुरू से फॉलो किया है उनको यहाँ पर कितना फ़ायदा देखने को मिला है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैथ का जो आपका पेडागॉजी का सेक्शन होता है, थोड़ा सा आपको लैंग्वेज जो होगी प्रश्नों की वो आपको परेशान करेगी, तो कोशिश कीजिएगा कि लैंग्वेज को आसानी से समझने का प्रयास कीजिएगा। और हमारा भी यही प्रयास होगा कि हम सरल शब्दों में आपको उन प्रश्नों के बारे में समझा पाएँ कि प्रश्न आखिर पूछना क्या चाहता है। अगर आप एक बार ये समझ गए कि पेडागॉजी में प्रश्न पूछ क्या रहा है तो आप आसानी से आंसर्स लगा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि सारी वीडियो जो हम अपलोड कर रहे हैं वो सही समय पर आप तक पहुंच सके। चलिए आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न क्या है। देखिए तो आज का पहला प्रश्न है, एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर पर संख्याओं और उन पर संक्रियाओं, मात्राओं का मापन आदि का शिक्षण क्या करता है। यानी कि अगर आप प्राथमिक स्तर कक्षा 1 से लेकर के 5 तक के बच्चों को संख्याएं और उन पर संक्रियाएं, यानी कि उन संख्याओं और उन संख्याओं के यूज के बारे में बताते हैं, तो वो क्या करता है उन बच्चों के लिए। आंसर हो जाएगा गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य को पूरा करता है। कुल मिलाकर के प्रश्न आपसे ये पूछना चाह रहा है कि अगर आप प्राथमिक कक्षा में गणित पढ़ा रहे हैं तो उसका क्या उद्देश्य है, तो आपका यही उद्देश्य रहेगा कि गणित शिक्षण के जो गणित शिक्षण के जो संकीर्ण उद्देश्य हैं, छोटे-छोटे उद्देश्य जो हैं कि बच्चों को कम से कम प्लस माइनस गुणा भाग आ जाए, तो जो संकीर्ण उद्देश्य हैं वो आपके पूरे होते हैं शुरुआत से ही अगर आप प्राथमिक कक्षा में गणित को पढ़ाते हैं। और यही एनसीएफ पाँच का मुख्य उद्देश्य भी रहा है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है। देखिए, ह्यूरिस्टिक ग्रीक शब्द से उत्पन्न हुआ है, इसका अर्थ क्या होता है? बहुत बार यह परीक्षाओं में पूछा गया है। तो ह्यूरिस्टिक शब्द का अर्थ है खोज करना, नई नई चीज़ों को खोज करने के लिए ह्यूरिस्टिक विधि बनाई गई है, अर्थात ह्यूरिस्टिक शब्द का अर्थ है किसी भी चीज़ की खोज करना। चलिए अगला देखिए, अगला प्रश्न है तीन नंबर, जिस प्रक्रिया के द्वारा गणित में एक बच्चे के कमजोर क्षेत्र को पहचाना जाता है उस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो उसे हम नैदानिक कार्य कह-, कहते हैं। यानी कि अगर बच्चे को कुछ भी जोड़ने घटाने में या फिर गुणा करने में परेशानी आ रही है और इस एक प्रक्रिया के माध्यम से हम उस बच्चे के कमजोर क्षेत्र को पहचानते हैं कि उसको कमजोरी आ कहाँ पर रही है, उसको प्रॉब्लम कहाँ पर फेस करना पड़ रहा है, तो हम इस प्रक्रिया को नैदानिक कार्य कहते हैं। नैदानिक कार्य के माध्यम से हम उस बच्चे की कठिनाइयों को, कमजोरियों को पता कर सकते हैं और यह शिक्षार्थी और शिक्षक दोनों के लिए आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, गणित की परियोजनाओं से क्या लाभ होता है? अब परियोजनाओं का क्या अर्थ है? परियोजनाओं का अर्थ है कोई प्रोजेक्ट कार्य आपने दे दिया किसी बालक को, प्रोजेक्ट कार्य यानी कि आपको कल ये काम करके ले आना है, ये खोज करके ले आना है, तो उससे क्या लाभ होता है? देखिए, वे अन्वेषण कौशल को प्रोत्साहित करते हैं और समस्या समाधान कौशल को बढ़ाते हैं। अगर कोई भी प्रोजेक्ट कार्य आप बालक को देंगे तो बालक घर पर जाएगा, उसमें दिमाग लगाएगा, उसमें अन्वेषण करेगा, खोजबीन करेगा, तो उसके अन्वेषण कौशल को भी प्रोत्साहित करते हैं और फिर उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाल करके लाएगा, तो समस्या समाधान कौशल को बढ़ाते हैं। तो ये गणित की परियोजनाओं का यह मुख्य उद्देश्य और मुख्य लाभ होता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच आपके सामने है। देखिए, गणित में मौखिक काम एक समस्या को हल करने के लिए प्रारंभिक दौर में महत्वपूर्ण क्यों होता है? कोई भी मौखिक कार्य अगर आप बालक को दे रहे हैं तो वो महत्वपूर्ण क्यों होता है प्रारंभिक समय में? तो इसके परिणाम स्वरूप कुछ चरणों की अनुपस्थिति से समय और प्रयास की बचत होती है। मौखिक कार्य से क्या होता है? समय और उसके प्रयास की बचत होती है, इसलिए यह प्रारंभिक दौर में महत्वपूर्ण होता है मौखिक काम। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर छः, एक गणित का शिक्षक छात्रों की कमजोरी और कठिनाइयों को खोजने के लिए क्या करते हैं? तो वही हमने आपको बताया, नैदानिक परीक्षण का यूज करते हैं। नैदानिक परीक्षण का अर्थ ही यही होता है कि बालक में क्या-क्या परेशानियां हैं। मान लीजिए उसको जोड़ तो आ रहा है लेकिन गुणा नहीं आ रहा है, गुणा आ रहा है लेकिन घटाना नहीं आ रहा है, तो प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, क्या प्रॉब्लम है बच्चे के बीच में, उसको पता करने के लिए हम नैदानिक परीक्षण का यूज करते हैं। गणित के सभी जो शिक्षक होते हैं वो नैदानिक परीक्षण का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, पाठ्यक्रम शिक्षार्थियों के लिए कैसा होना चाहिए? तो उनकी आवश्यकताओं से मेल खाना चाहिए, यानी जो सिलेबस है वो उनकी आवश्यकताओं के अनुरूप होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कक्षा एक का बालक है, आप सब ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा रहे हैं, उसके सिलेबस में आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा रहे हैं या ज्योमेट्री पढ़ा रहे हैं, तो उससे मेल ही नहीं खाएगा भाई, उसको अभी तो प्रारंभिक ज्ञान ही नहीं है, तो कहाँ से ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री पढ़ लेगा। ठीक है, तो शुरुआत में आपको प्लस माइनस गुणा भाग ही सिखाना रहता है, तो ये उनकी आवश्यकताओं से मेल खाना चाहिए। ठीक है, आवश्यकताओं से मेल खाएगा तभी वो शिक्षार्थी उसमें अनुभव मतलब आनंद ले सकेंगे और उसको सीख सकेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है। देखिए, नेत्रहीन शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आपकी रणनीति क्या होगी? अगर किसी बच्चे को दिखाई नहीं दे रहा है, उसकी आवश्यकताओं को पूरा करना चाहते हैं तो आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए? तो वैकल्पिक शिक्षण अधिगम और मूल्यांकन विधि, यानी कि उसको अलग से शिक्षण अधिगम दीजिए, कोई ऐसी ऐसा तरीका बताइए। मान लीजिए वो नेत्रहीन है लेकिन सुनने में तो सक्षम है, तो ऑडियो चीज़ें उसको लेकर के आइए, ऑडियो चीज़ें उसको सिखाइए, समझाइए। तो वैकल्पिक शिक्षण का इस्तेमाल किया जा सकता है नेत्रहीन बच्चे को समझाने के लिए या फिर उसकी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए। आगे बढ़ते हैं। और जो सुनने में अक्षम है, अगर उसको आप सिखाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, तो देखने में आ, मतलब सही होगा तो उसके लिए आप चित्र बना कर लाएंगे, मैप बना कर लाएंगे, मैप के थ्रू उसको समझाएंगे, ठीक है। तो दोनों के लिए वैकल्पिक शिक्षण अधिगम की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, पाठ्य योजना का क्या अर्थ है? एक विस्तृत विवरण जिसे एक शिक्षक का पूरा करता है। आप अगर क्लास में जाते हैं तो क्लास में जाने से पहले आप एक पाठ्य योजना बनाते हैं कि हम जब एंट्री करेंगे तो फिर हम बालक से ये बात पूछेंगे कि उसको इस आ, मतलब आ, वस्तु के बारे में पहले से क्या पता है, फिर उसको एक निश्चित समय में हमको इस पाठ को पूरा कर लेना है। तो पाठ्य योजना को पूरा करने के लिए शिक्षक एक निश्चित अवधि डिसाइड करता है, तो एक निश्चित अवधि में पाठ्य योजना को पूरा करना रहता है, यह शिक्षक का उद्देश्य रहता है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, किस मनोवैज्ञानिक का यह विचार है कि शिक्षार्थियों को उसकी आवश्यकताओं को पूरा करके प्रेरित किया जा सकता है? तो हेनरी मरे और अब्राहम मैस्लो ने यह बताया कि जो भी शिक्षार्थी है अगर उसको कोई आवश्यकता है, मान लीजिए उसको गुणा नहीं आ रहा है और आपने अगर उसको गुणा सिखा दिया तो उसे प्रेरित करेगा आगे के कार्यों के लिए कि देखो मैंने तो गुणा सीख लिया, अब मैं भाग भी सीख सकता हूँ, अब मैं जो है बड़े बड़े समीकरण भी सॉल्व कर सकता हूँ, तो आगे के लिए उसको प्रेरित करता है, ठीक है ना। तो ये काम किसने कहा था, ये बात किसने कही थी? तो हेनरी मरे और अब्राहम मैस्लो ने कहा था कि शिक्षार्थियों को उसकी आवश्यकताओं को पूरा करके आप आगे के कार्यों के लिए उसको प्रेरित कर सकते हैं। अगला देखिए, लैंग्वेज थोड़ी सी कठिन आती है, बस आप अगर उसको समझ गए तो आप आसानी के साथ में क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्राथमिक चिकित्सा का ज्ञान शिक्षक के लिए क्यों आवश्यक है? यानी कि फर्स्ट एड का ज्ञान क्यों होना चाहिए शिक्षकों को? सही आंसर हो जाएगा, छात्रों को किसी भी समय प्राथमिक चिकित्सा की आवश्यकता हो सकती है, इसलिए फर्स्ट एड का ज्ञान तो होना ही चाहिए। आपको कम से कम बैंडेज तो लगाना आना ही चाहिए। बालक कहीं चोट लग जाए, मान लीजिए क्लास में ही बहुत सारे बालक पढ़ रहे हैं, आपस में लड़ाई हो गई, किसी ने किसी का सर फोड़ दिया, अब आप डॉक्टर का इंतजार करेंगे, डॉक्टर आए, अगर आपको वो खून बहता चला गया तो फिर और परेशानी हो सकती है। तो ऐसे में अगर आपको फर्स्ट एड का ज्ञान होगा तो आप क्या करेंगे, कम से कम उसके सर पे पट्टी तो बांध ही देंगे कि ब्लड रुक जाए, ठीक है। कहीं खेल के मैदान में बच्चे खेल रहे हैं, आपस में टकरा गए, पैर में चोट लग गई, तो आप फर्स्ट एड की मदद से उनका जो है ध्यान रख सकते हैं। तो प्राथमिक चिकित्सा का ज्ञान होना एक शिक्षक को आवश्यक रहता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, शिक्षण और शोध के बारे में सबसे उन्नत विचार क्या है? तो शिक्षण और शोध वे एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। आप शिक्षण भी साथ साथ में दे सकते हैं और उस पर शोध भी कर सकते हैं, उसमें चीज़ों को खोज भी सकते हैं, नए चीज़ों का उसमें समायोजन भी कर सकते हैं। तो शिक्षण और शोध दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, विद्यार्थियों में उत्तरदायित्व के विकास के लिए कौन सा कार्य सर्वाधिक आवश्यक है कि उनमें उत्तरदायित्व आ जाए तो उसके लिए विद्यार्थी में स्वयं अध्ययन की भावना आनी चाहिए, तभी उन्हें अपना उत्तरदायित्व का एहसास होगा, अपनी जिम्मेदारी का एहसास होगा। तो स्वयं अध्ययन के लिए आपको बच्चों को समझाना चाहिए कि बच्चों जब तक आप अपने मन से नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आएगी। ऐसी बातें कहकर के उनको स्वयं अध्ययन की ओर प्रेरित करना चाहिए। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, देखिए वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित विधि कौन सी है, या फिर हम ऐसी विधि को क्या कहते हैं जो वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित है, तो इसे हम प्रयोगशाला विधि के नाम से जानते हैं, जो वैज्ञानिक पद्धति पर आधारित विधि मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है। देखिए कौन से प्रश्न विश्वसनीयता के साथ चिन्हित करना कठिन होता है, ऐसे कौन से प्रश्न हैं जिसे बिल्कुल श्योरिटी के साथ में आप चिन्हित नहीं कर सकते हैं, तो उन्हें हम असंरचित निबंध कहते हैं। क्या कहते हैं? असंरचित निबंध कहते हैं, जिन्हें आप एक मतलब कि विश्वसनीयता के साथ में चिन्हित नहीं कर सकते हैं कि ये सही है या गलत है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, बच्चों के भौतिक विकास के चार चरणों को किसके द्वारा परिभाषित किया गया था? तो आपको पता ही है पियाजे महोदय के द्वारा चार चरण बताए गए थे। पहला है संवेदी, फिर उसके बाद में है मूर्त, फिर अमूर्त, ऐसे करके चार जो है आपको बताए गए थे। चार आ, मतलब चरणों के बारे में बताया गया था पियाजे महोदय के द्वारा ये प्रक्रियाएं दी गई थी, ये चार जो चरण बताए गए थे। और इस चरणों के बारे में ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में काफ़ी डिटेल में आपको समझा चुके हैं, तो वहाँ पर आप एक बार देख लीजिएगा। अगला देखिए, गणित में अच्छा होने के लिए क्या जरूरी है? अगर आप गणित में अच्छा विद्यार्थी बनना चाहते हैं तो क्या जरूरी है? तो अमूर्त सोच और तार्किक तर्क के माध्यम से समस्या बनाएं और तैयार करें। यानी कि आप सोच करके चलें कि ये मान मान लीजिए एक्स की वैल्यू पाँच है, तो ये सोचने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए, अमूर्त सोच होनी चाहिए, यानी कि किसी भी चीज़ को सोचने की क्षमता होनी चाहिए, तार्किक तर्क होना चाहिए कि अगर ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। अगर ऐसा आप करेंगे तो इसके माध्यम से आप समस्या बनाएँ और उन्हें तैयार करें तो आप आसानी के साथ में गणित में अच्छे शिक्षक मतलब अच्छे शिक्षक और अच्छे विद्यार्थी दोनों बन सकते हैं। तर्क की आवश्यकता होती है, लॉजिकल थिंकिंग की आवश्यकता होती है गणित में। अठारह देखिए, माप का सबसे विश्वसनीय पैमाना कौन सा होता है? तो रेशियो पैमाना जो है, अनुपात पैमाना जो है, वो माप का सबसे विश्वसनीय पैमाना होता है। ये सारे प्रश्न जो हैं वो आपके वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन में पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। और यही प्रश्न क्योंकि आने वाले हैं, नई क्वेश्चन बैंक बनी नहीं है, पुराने वाले ही प्रश्न आएंगे, तो हमारी सभी वीडियो में ये प्रयास रहता है कि पूरी वीडियो में कम से कम सत्तर परसेंट मटेरियल ऐसा हो जो प्रीवियस ईयर का हो, बाकी जो भी अन्य एग्जाम होते हैं वो नया मैटर भी हम इंक्लूड करते हैं, इसलिए हमारी जो वीडियो है वो दूसरों से अलग होती है। ठीक है, पूरी प्रीवियस ईयर पर भी नहीं होती है और पूरी नए पर भी नहीं होती है, क्योंकि जो सत्तर परसेंट आने वाला है वो आपका प्रीवियस ईयर का ही आने वाला है। देखिए, मैथ क्लब का प्रायोजक या सलाहकार कौन होना चाहिए? जो गणित के वरिष्ठ शिक्षक होते हैं वही मैथ क्लब के प्रायोजक और सलाहकार होने चाहिए, जिनको काफ़ी अच्छा खासा अनुभव हो, जो वरिष्ठ शिक्षक होते हैं वही इनके प्रायोजक हों, वही इनके सलाहकार हों, तभी जो है बच्चे अच्छे से सीख पाएंगे। अगला देखिए बीस नंबर, पाठ्यचर्या के लचीलेपन की अवधारणा को जिनके लाभ के लिए पेश किया गया है वे कौन हैं, कौन वे लोग हैं जिनके लिए पाठ्यचर्या में लचीलापन लाया गया है? तो जो विकलांग बच्चे होते हैं उनके लिए पाठ्यचर्या में लचीलापन लाया जाता है। 21 देखिए, गणित बच्चों के मन में तर्क करने की आदत बसाने का एक आसान तरीका है, यह बात किसके द्वारा कही गई थी? तो लॉक महोदय ने यह कहा था कि जो गणित है वो बच्चों के मन में तर्क करने की यानी कि लॉजिक पैदा करने की आदत बसाने का एक आसान तरीका है। अगर आप चाहते हैं कि बच्चे लॉजिकल थिंकिंग कर सकें, चीज़ों को सोच सकें, समझ सकें, नई चीज़ों को बना सकें, तो उसके लिए आपको बच्चों को गणित सिखाना आवश्यक होगा। बाईस नंबर देखिए, गलत उत्तरों के कारण गलत उत्तरों के कारणों की पहचान करने के लिए नैदानिक परीक्षणों को किसकी आवश्यकता होती है? तो एक विशेषज्ञ की आवश्यकता होती है जो नैदानिक परीक्षण करके यह बता सके कि आखिर गलत गलत उत्तर दिए तो दिए क्यों, इसका रीजन क्या है, बच्चे को क्या चीज़ समझ में नहीं आई, तो एक विशेषज्ञ की आवश्यकता होती है। तेईस नंबर देखिए, तेईस नंबर प्रश्न है, उच्च शिक्षा में अनुसंधान और शिक्षण दो अलग अलग गतिविधियां हैं जो कैसे की जा सकती हैं, यानी कि आप अनुसंधान भी करें और शिक्षण भी करें, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि एक साथ हम कर, करें तो कैसे कर सकते हैं? तो ये एक साथ की जा सकती हैं केवल अनुक्रमिक क्रम में। या अनुक्रमिक का मतलब क्या है, एक दिन आप अनुसंधान कीजिए, एक दिन शिक्षण कीजिए, तो अनुक्रमिक क्रम में जो है आप ये दोनों चीज़ें एक साथ कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पर कहा गया है। चलिए चौबीस नंबर का प्रश्न देखते हैं। देखिए, तो गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? मुख्य उद्देश्य क्या है कि आप बच्चों को गणित पढ़ाना चाहते हैं तो बाल मौलिक कौशल और गणित की प्रक्रिया विकसित करने के लिए उनके मन में गणित गणित के बारे में एक तरह से कह सकते हैं कि चीज़ों को और मतलब इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कि बच्चे गणित को सीखें, यह आपका गणित पढ़ाने का मुख्य उद्देश्य होता है। गणित को लेकर के बच्चे उबाऊपन न महसूस करें, उनको बताएं कि भाई जो गणित है वो आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है, आप कहीं पर भी जाएंगे गणित आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप सामान खरीदने जा रहे हैं तब भी आपको गणित की आवश्यकता पड़ेगी, कितना क्या हिसाब लगाने के लिए। तो गणित के प्रति उनकी प्रक्रिया विकसित करने के लिए हमारा मुख्य उद्देश्य जो है गणित पढ़ाने का होता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 25 है, रोमन अंकों का उपयोग आमतौर पर हिंदू अरबी अंकों जैसे संख्याओं के लेखन में क्यों नहीं किया जाता है? मतलब कि जैसे कि आप ये तो लिख सकते हैं 235 प्लस 415, ठीक है ना, ये आपने लिख दिया, इसको आप जोड़ घटाना कर सकते हैं। लेकिन जो आपके अरबी अंक होते हैं, रोमन अंक होते हैं, जैसे कि आई वी यानी कि 4 हो गया, भी माने 5 हो गया, तो इनका यूज हम क्यों नहीं कर सकते हैं जोड़ घटाना गुणा भाग में? आइए आंसर देखें। देखिए, रोमन अंक स्थानीय मान का नियोजन नहीं करते हैं, इसलिए इन अंकों का प्रयोग करके गणना करना मुश्किल होता है। यानी कि रोमन अंक मान लीजिए ये लिख दिया आपने, ठीक है, ये अब इसके ऊपर अगर आपने ऐसा नहीं लगाया, ऐसे लिख दिया और नीचे आपने लिख दिया 1 और 5, अब इसको ऐड नहीं कर पाएंगे क्योंकि हासिल कहाँ लेना है, क्या करना है, समझ में नहीं आएगा। तो इनका अपना खुद का स्थानीय मान नहीं होता है, इस वजह से इनका यूज हिंदी के अंकों की तरह नहीं किया जा सकता है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 26 आपके सामने है, विशिष्ट अधिगम और निर्देशात्मक कठिनाइयों का पता लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो ये आपका प्रज्ञान इसका मुख्य उद्देश्य होता है। प्रोग्नोसिस भी लिख करके आ सकता है। तो विशिष्ट अधिगम और निर्देशात्मक कठिनाइयों को पता लगाने का मुख्य उद्देश्य है प्रोग्नोसिस। अगला देखिए 27 नंबर, गणित में पूछताछ का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? जो आप बच्चों से प्रश्न पूछते हैं तो आपका मेन उद्देश्य क्या होता है, मोटिव क्या होता है आपका? तो विद्यार्थियों को प्रेरित करके रुचि और जिज्ञासा पैदा करना। अगर मान लीजिए आप पढ़ा रहे हैं, अगर आप क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, आप आएंगे ब्लैक बोर्ड पर पढ़ाएंगे और चले जाएंगे, तो बच्चों के मन में जिज्ञासा नहीं होगी, ठीक है, बच्चे अटेंशन में नहीं रहेंगे, एक्टिव नहीं रहेंगे, ठीक है। तो एक्टिव रहना बहुत जरूरी है और एक्टिव रखने के लिए बच्चों से प्रश्न पूछना भी जरूरी है। अगर शिक्षक बीच बीच में प्रश्न नहीं पूछेगा तो बच्चे इनएक्टिव हो जाएंगे, बच्चे एक्टिव नहीं रहेंगे। और अगर शिक्षक बच्चों से प्रश्न पूछता है तो बच्चे ये ध्यान लगा करके क्लास को देखेंगे कि कभी भी शिक्षक हमसे कोई भी प्रश्न पूछ सकता है। तो विद्यार्थियों को प्रेरित करके रुचि और जिज्ञासा पैदा करने के लिए गणित की कक्षा में पूछताछ करना आवश्यक रहता है। 28 नंबर देखिए, छात्र अक्सर दशमलव अंकों की तुलना करने में गलतियां करते हैं, इसका सबसे संभावित कारण क्या है कि छात्र जो है वो एक दशमलव एक दो पाँच इसको जोड़ नहीं पा रहे हैं, एक दशमलव दो तीन पाँच इसको जोड़ क्यों नहीं पाते हैं, तो इसका क्या मुख्य रीजन होता है प्राथमिक छात्रों के लिए? तो दशमलव क्रम में शून्य के महत्व के बारे में गलत धारणा है। शून्य के महत्व के बारे में उनको पता नहीं है कि दशमलव के बाद में शून्य अगर लगा है तो उसका क्या होगा, दशमलव से पहले शून्य लगा है तो उसको क्या होगा। तो ये गलत धारणा होने की वजह से जो दशमलव के अंकों को जोड़ने में छात्रों को परेशानी होती है। 29 नंबर क्वेश्चन देखिए, विचारों को एक साथ मिला करके एक नया संपूर्ण बनाना क्या कहलाता है? सभी विचारों को एक साथ मिला करके आप एक नया संपूर्ण अध्याय बना रहे हैं, इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम संश्लेषण कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 30 नंबर देखिए, ह्यूरिस्टिक विधि का प्रमुख लाभ क्या होता है? ह्यूरिस्टिक का हम बता चुके हैं, ह्यूरिस्टिक विधि का अर्थ है खोज करना या नई चीज़ों को खोजना। तो ह्यूरिस्टिक विधि का मुख्य लाभ क्या है? तो एक छात्र को एक अन्वेषक के स्थान पर रखता है, यानी कि वो छात्र जो है वो अन्वेषण कर सकता है, नई चीज़ों को खोज सकता है, नई चीज़ों के बारे में सोच सकता है। तो यह ह्यूरिस्टिक विधि का प्रमुख लाभ होता है। ह्यूरिस्टिक विधि का मुख्य उद्देश्य होता है कि जो छात्र है उसको एक अन्वेषक बनाना। इकतीस नंबर देखिए, मैप के किस पैमाने को इक्लूनेट स्केल के नाम से भी जाना जाता है? फैक्ट वाला प्रश्न है। तो इक्लूनेट स्केल के नाम से किस पैमाने को जानते हैं? जो अंतराल स्केल होती है, जो डिफरेंस स्केल होती है, उसको हम इक्लूनेट स्केल के नाम से जानते हैं। या एक तरह का टीएलएम होता है। टीएलएम का अर्थ है कि इसका प्रयोग जो शिक्षक हैं वो शिक्षार्थियों के पढ़ाने में करते हैं, या एक तरह की शिक्षण सामग्री होती है। अब देखिए, परियोजना की रिकॉर्डिंग का क्या अर्थ है? परियोजना के बारे में आपको हमने बताया है, प्रोजेक्ट कार्य को हम परियोजना कहते हैं। उसका रिकॉर्डिंग अगर हम कर रहे हैं तो उसका क्या अर्थ है? देखिए, तो बच्चे परियोजना कार्य का पूरा रिकॉर्ड रखते हैं। परियोजना को रिकॉर्ड करते समय कुछ बिंदुओं जैसे कि परियोजना की योजना कैसे बनाई, क्या चर्चा की गई, कर्तव्यों को कैसे पूरा किया गया, इन इसका मूल्यांकन कैसे किया गया आदि चीज़ों को ये ध्यान में रखते हैं। जब बच्चे प्रोजेक्ट कार्य करते हैं तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हैं, एक एक बिंदुओं को वो अपने डायरी में लिखते हैं और आपको आकर के दिखाते हैं। तो परियोजना अगर आपके समझ में नहीं आ रही है तो परियोजना की जगह आप प्रोजेक्ट शब्द याद कर लीजिए, तो प्रोजेक्ट शब्द से आपको क्लियर हो जाएगा।
ऐसे ही बिल्कुल सेम टू सेम यही आंसर आपके mptet varg 3 2022 के एग्जाम में दिया गया था। इतने बड़े-बड़े आंसर भी आते हैं तो टाइम भी आपको बचाना रहेगा जब आप प्रश्नों को देख रहे होंगे। अगला देखिए, एक इकाई योजना यानी कि यूनिट प्लान कैसा होना चाहिए? तो अगर आप एक यूनिट प्लान बना रहे हैं तो वो शिक्षार्थी उन्मुख होना चाहिए, बच्चों को चाइल्ड सेंटर्ड होना चाहिए, बच्चों को केंद्र में रख करके बनाया जाना चाहिए कि चीज़ें बच्चों को समझ में आए। जो हम यूनिट प्लान बना रहे हैं उससे बच्चों को चीज़ें अच्छे से समझ में आए, बच्चा समझ सके, बच्चा उबाऊपन महसूस ना करे, बच्चा क्लास छोड़ करके नहीं जाए, जैसे कि आप लोग नहीं जाए, ठीक है, पूरी क्लास देखिएगा लास्ट तक। तो शिक्षार्थी उन्मुख जो है यूनिट प्लान आपका होना चाहिए। चलिए चौंतीस नंबर, थर्टी फोर, विद्यार्थी परिषद का उद्देश्य क्या होता है? तो छात्रों में आत्म अनुशासन की क्षमता विकसित करना यह विद्यार्थी परिषद का उद्देश्य होता है, ठीक है। तो मतलब बहुत सारे विद्यार्थी मिलकर के एक अपना नेता चुन लेते हैं जिससे कि वो उनकी बातों को माने, और वो नेता जो होता है वो अपनी बात अच्छी तरह से समझाता है, पूरा प्लान वगैरह को पूरा बनाता है। उससे क्या होता है, आत्म अनुशासन की क्षमता विकसित होती है। अपने अंदर अनुशासन की क्षमता विकसित करने के लिए यह आपका विद्यार्थी परिषद का मुख्य उद्देश्य होता है। हालांकि अब इसका इस्तेमाल अलग-अलग जगह पर किया जा रहा है, छात्र नेता लोग तो नेता ही बन जाते हैं, ठीक है ना। देखिए, हंटर के स्कोर कार्ड के अनुसार पाठ्य पुस्तक का मूल्यांकन करते समय भाषा की शैली का मूल्यांकन कितने अंकों में किया जाता है? तो याद रखिएगा 60 अंकों में भाषा की शैली का हम मूल्यांकन करते हैं। जब हम हंटर का स्कोर कार्ड बना रहे होते हैं तो 60 अंक यहाँ पर जो है पूर्णांक 60 अंकों का रखा जाता है। सीधे आपको फैक्ट याद रखना है। अगला देखिए, छात्रों को कमजोरी या सीखने की कठिनाइयों से छुटकारा पाने में मदद करने के लिए उपचारात्मक उपाय प्रदान करने के लिए किए गए शिक्षण कार्य को क्या कहा जाता है? तो सीधे याद रखिएगा, उपचारात्मक अगर आप उपाय प्रदान कर रहे हैं तो इसे हम उपचारात्मक शिक्षण ही कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं, सैंतीस नंबर देखिए, देखिए सैंतीस नंबर, पुस्तकें संचार का शक्तिशाली स्रोत कब हो सकती हैं? तो जब सामग्री निर्देशी हो। निर्देशी का अर्थ है जब सामग्री अच्छी हो तभी वो संचार का शक्तिशाली साधन हो सकती है। यानी कि अगर अपनी बात आप दूसरों तक पहुंचा रहे हैं तो पुस्तकों के माध्यम से पहुंचाते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपको राष्ट्रगान के बारे में बच्चों को बताना है तो राष्ट्रगान के बारे में स्पष्ट रूप से लिखा जाना चाहिए, सारी चीज़ें राष्ट्रगान के बारे में बताई जानी चाहिए, तभी यह संचार का शक्तिशाली स्रोत हो सकती है। यानी कि जब पुस्तकें निर्देशी हों, अच्छी तरह से लिखी गई हों, तब उसको हम जो है संचार का शक्तिशाली स्रोत मानते हैं। अड़तीस नंबर देखिए, देखिए आपके पेपर में निर्देशी शब्द ही दिया गया था, इसलिए हम निर्देशी शब्द ही लिख करके लाए हैं, ठीक है, जिससे कि वहां आपको कंफ्यूजन ना हो। बाकी हमने समझा दिया है, निर्देशी का अर्थ है सरल शब्दों में लिखना, समझ गए। आगे बढ़ते हैं, अड़तीस नंबर देखिए, एक शिक्षण इकाई के प्रशासन में क्या-क्या शामिल है? तो शिक्षण इकाई के प्रशासन में परिचय, प्रस्तुतिकरण और मूल्यांकन, ये तीनों चीजें शामिल होती हैं। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, सीसीई किसके उन्मूलन में सहायता प्रदान करता है? तो सीसीई जो है वो याद करने में, याद करने के उन्मूलन में, यानी कि याद करने को मना करता है, याद करने का विरोध करता है। तो सीसीई याद करने के उन्मूलन में सहायता प्रदान करता है, सीधा आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर देख लीजिए, क्रिया प्रसूत अनुकूलन शिक्षण मॉडल किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो सीधा फैक्ट वाला प्रश्न पूछ रहे हैं कि क्रिया प्रसूत अनुकूलन मॉडल किसके द्वारा विकसित किया गया था, किसने बनाया था? तो बी एफ स्किनर महोदय के द्वारा क्रिया प्रसूत अनुकूलन मॉडल बनाया गया था। इकतालीस नंबर देखिए, एडगर डेल के अनुभव का शंकु सापेक्ष प्रभावशीलता क्या है? तो ये एक तरह की शिक्षण सहायक सामग्री यानी कि टी एल एम है। शंकु सापेक्ष प्रभावशीलता यह एक तरह का टी एल एम है, शिक्षण सहायक सामग्री है। आगे बढ़िए, बयालीस नंबर देखिए, एक शोध अध्ययन में आपको कितना विश्वास रखना चाहिए, मतलब कितना विश्वास रख सकते हैं अगर किसी ने एक्सपेरिमेंट किया, किसी ने शोध किया है। देखिए, तो विभिन्न शोधकर्ताओं के द्वारा एक ही निष्कर्ष मिलने के बाद आपको शोध पर भरोसा करना चाहिए। मान लीजिए किसी ने कहा, पहले ऐसा चला था ना कि मैगी में जो है बहुत ज़्यादा कैडमियम पाया जा रहा है, ठीक है, तो अगर सब लोग मिलकर के एक ही शोध निकालते हैं कि हाँ इसमें कैडमियम की मात्रा ज़्यादा है, तो ही आप इस बात को मानिए, नहीं ऐसे नहीं मान लीजिए कि एक कोई वैज्ञानिक ने आकर कह दिया भैया इसमें कैडमियम है, बाकी सारे लोग कह रहे हैं कि नहीं नहीं कैडमियम वैडमियम सब सही है। तो आपको जब सारे शोधकर्ता एक साथ मिलकर के एक ही दे रहे हैं उपाय, इसका मतलब है कि वही सही है। जैसे कि न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम है, पृथ्वी पर हर जगह लगेगा, हर जगह पृथ्वी पर कोई चीज़ अगर आप ऊपर फेंकेंगे तो वो नीचे आएगी, तो ये सर्वभौम सर्वमान्य है। इस ये जो शोध है इस पर आप विश्वास कर सकते हैं क्योंकि सब लोगों ने एक ही बात को माना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तैंतालीस नंबर देखिए, तिरालीस नंबर है, व्यवहार के नमूने को मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण क्या है? उस उपकरण को हम क्या कहते हैं? तो उसको हम परीक्षण उपकरण कहते हैं, जो व्यवहार के नमूने को मापता है। चवालीस नंबर देखिए, असाधारण बच्चे जो हैं वो कैसे होते हैं? तो असाधारण बच्चे बहुत प्रकार के हो सकते हैं, जैसे कि स्वाभाविक रूप से प्रतिभाशाली, एक तो प्रतिभाशाली बालक होता है, कुछ अस्थि विकलांग होते हैं, कुछ सीखने में अक्षम होते हैं। तो जो भी अलग तरह के बच्चे होते हैं उनको हम असाधारण बच्चों की कैटेगरी में रखते हैं, जिन्हें जैसे कोई परेशानी होती है या फिर जो बहुत अच्छा पढ़ने में होता है, जो आपका प्रतिभाशाली होता है, ये सारे बच्चे जो है वो आपके असाधारण बच्चों में आ जाते हैं, सामान्य तरह के बच्चे नहीं होते हैं। अब ये बड़ा सा प्रश्न आपके एग्जाम में दिया गया था, mptet varg 3 में ही पूछा गया है। ये 45 नंबर का प्रश्न देखिए, एक शिक्षक ने कक्षा 5 में समाचार पत्र वितरित किया और छात्रों से नवीनतम मैच में भारतीय टीम के क्रिकेट स्कोर को पढ़ने के लिए कहा, फिर उनसे उनके प्राप्तांकों का औसत निकालने को कहा। शिक्षक क्या करने की कोशिश कर रहा है? यानी कि शिक्षक ने एक अखबार दिया, उस अखबार में मैच हुआ था, उस मैच के अंकों को दिखाया कि भाई देखो इनने इतना इतना स्कोर किया है, 8 खिलाड़ियों ने मिलकर के 312 रन बनाए हैं, आप इसका क्या निकालिए, एवरेज निकालिए। तो इसमें क्या करने की कोशिश कर रहा है जो आपका शिक्षक है? तो गणित की अवधारणा और वास्तविक जीवन के बीच संबंध बनाने में छात्रों की मदद कर रहा है। ठीक है, तो वही आपका एवरेज यहाँ पर जो है क्रिकेट मैच का एवरेज निकालने की बात की जा रही है। आप दुकान पर जाएंगे, दुकान पर पहुंचते ही आपको आप सामान खरीदते हैं तो पिताजी पूछेंगे भैया बताओ कि ऑन एवरेज आपने कितना खर्च किया। ठीक है, तो वहाँ भी एवरेज निकलने की आवश्यकता पड़ेगी। तो रोज़मर्रा की चीज़ों से गणित को जोड़ने का प्रयास यहाँ पर शिक्षक कर रहा है।
आगे देखिए छियालीस नंबर, हाई स्कूल के लिए कौन सी परियोजना उपयुक्त रहेगी, कौन सा प्रोजेक्ट जो है वो उपयुक्त रहेगा हाई स्कूल के छात्रों के लिए। तो स्कूल बैंक का निष्पादन कर सकते हैं, स्कूल में स्टेशनरी स्टोर चला सकते हैं, इत्यादि कार्य जो हैं वो आपके हाई स्कूल के परियोजना मतलब हाई स्कूल के लिए परियोजना में मुख्यतः आपके लिए उपयुक्त रहेंगे। सैंतालीस नंबर देखिए, एक पाठ्य योजना किस संभावना को विकसित करती है? तो एक जो पाठ्य योजना होती है वो समायोजन को विकसित करती है। अगर आप पाठ्य योजना बना रहे हैं तो आप सोचेंगे कि आज हम जा रहे हैं पाठ पढ़ाने, तो आज ये ये चीज़ें करनी है, इतने टाइम में इसको निपटाना है, इतने टाइम में बच्चों को सिखा देना है, इतने टाइम में क्वेश्चन आंसर हमको लिखवा देने हैं। तो एक तरह से आप सारी चीज़ों का समायोजन करते हैं। तो एक पाठ्य योजना जो है वो समायोजन की संभावनाओं को संभावनाओं को विकसित करती है। वीडियो पसंद आ रहा है भाई लाइक करना और शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों के पास में, दो दो तीन तीन ग्रुप में सब लोग शेयर करेंगे, ठीक है। देखिए, एक व्यक्ति गणित का अच्छा शिक्षक कब हो सकता है? आइए आंसर देखें, जब वह अवधारणाओं को समझे और लागू करे और उनके बीच संबंध बनाए। यानी कि आप बच्चों को सिखाइए कि ये अवधारणा दी गई थी, इसको यहाँ पर हमने इंप्लीमेंट कर दिया, लागू कर दिया है और ये इस तरह से कनेक्ट हो जाएगी दूसरी अवधारणा के साथ में। अगर आप ये तीन चीज़ें कर लेते हैं तो आप गणित के एक बहुत अच्छे शिक्षक बन सकते हैं, बच्चों को समझाने में सहायता होती है। अब देखिए ये क्वेश्चन है, गौमित्रिका, खंड, भेदा और इंस्टा ये किसकी विधियां हैं? तो ये आपकी गुणा करने की विधियां होती हैं, सीधे नाम याद रखना, गौमित्रिका, खंड, भेदा और इंस्टा। अभी इंस्टाग्राम नहीं है, ठीक है, तो इंस्टा ये किसकी विधियां होती हैं? तो ये गुणा करने की विधियां होती हैं, गुणा के ये नाम होते हैं। पचास नंबर देखिए, तिरपन तक प्रश्न हमने कराए हैं, तिरपन तक आपको रुकना है। किसी वस्तु का सुविधा सूचकांक क्या निर्धारित करता है? तो किसी वस्तु का सुविधा सूचकांक उसकी आसानी या कठिनाई को जो है निरूपित करता है कि अगर सुविधा सूचकांक ज़्यादा है इसका मतलब वो वस्तु आसान है, सुविधा सूचकांक कम है इसका मतलब कि वो जो सवाल है या वो क्वेश्चन है या फिर वो वस्तु है वो कठिन है, ठीक है। तो उसकी आसानी या कठिनाई को संबंधित है सूचना सुविधा सूचकांक। अगला देखिए इक्यावन नंबर, कौन सा शोध आमतौर पर शिक्षकों, परामर्शदाताओं एवं अन्य पेशेवरों के द्वारा उनके सवालों के जवाब देने, स्थानीय समस्याओं को हल करने में विशेष रूप से मदद करने के लिए क्रिया किया जाता है? तो यह जो है क्रिया शोध होता है, ठीक है। तो कौन सा शोध है? वो क्रिया शोध होता है जो शिक्षकों या परामर्शदाताओं को मदद करता है। बावन नंबर देखिए, एक मिनट, बावन नंबर देखिए, बावन नंबर है, दो या दो से अधिक पहलुओं को कैसे समझा जा सकता है? तो बहुसंरचनात्मक स्तर के द्वारा दो या दो से अधिक पहलुओं को समझा जा सकता है। तिरपन नंबर जो आज का आपका आखिरी प्रश्न होगा, ठीक है, तो ये है आपका प्रदर्शन पद्धति के क्या दोष होते हैं? तो शिष्य को प्रयोग करने का मौका नहीं मिलता है। प्रदर्शन पद्धति में क्या होता है, चीज़ों को सामने तुरंत का तुरंत दिखा दिया जाता है, तो ऐसे में जो शिष्य होता है उसे प्रयोग करने का अवसर नहीं मिलता है। अब भाई ये पचास आपके तिरपन प्रश्न लगभग पूरे हो गए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के पास में। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लेना। इसके तुरंत बाद हम ईवीएस की वीडियो लेकर के आने वाले हैं और आपका इसी तरह से यह क्लासेस चलती रहेंगी टाइम टू टाइम, रेगुलर ये वीडियो आपके पास में आता रहेगा। बाकी हमने आपको बता ही दिया है, आपको नीचे जो है Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। वहाँ पर फ्री में आपके लिए हम स्टडी मटेरियल प्रोवाइड कराते रहते हैं और ये क्लासेस बराबर इसी तरह से आती रहेंगी। सीडीपी की भी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, फिलहाल हम ईवीएस की नेक्स्ट वीडियो लेकर के आने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं ईवीएस की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।